नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Invest World में। सबसे पहले तो दोस्तों आप सभी को Invest World YouTube चैनल की तरफ से हैप्पी होली। दोस्तों इसी तरीके से आपका जीवन रंगों से भरा रहे और इसी तरीके से आपकी इन्वेस्टमेंट भी रंगों से भरी रहे और आप फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रांग हो पाए, ऐसी उम्मीद और ऐसी शुभकामनाएं Invest World आपके लिए करता है। बाकी दोस्तों बात करते हैं आज की इस वीडियो में अपने चैनल पर आए हुए कमेंट के बारे में। देखिए वो सर एक तीन लाख रुपए का यहाँ पर लमसम अमाउंट अपना इन्वेस्ट करना चाहते हैं और साथ ही साथ यहाँ से एक मंथली इनकम भी वो जनरेट करना चाहते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन सा ऐसा म्यूचुअल फंड है जिसमें कि वो अपने इस इन्वेस्टमेंट को प्लान कर सकते हैं और साथ ही साथ एक रेगुलर इनकम अपनी वो मंथली यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा और अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो का पर्पज़ बनाने का यही है कि आपको इस इन्वेस्टमेंट प्लान को काफ़ी आसान और सरल भाषा में समझाया जा सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे उस म्यूचुअल फंड की जिसका कि हम आज की इस वीडियो में एक एनालिसिस करेंगे, जो कि हमारा रहेगा Canara Robeco equity hybrid fund. देखिए दोस्तों अब यहाँ पर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के थोड़े एनालिसिस की। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे इसके फंड साइज की, जो कि हमें यहाँ पर देखने को मिलता है nine eight zero nine C R का। काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर इसका फंड साइज देखने को मिलता है। देखिए किसी भी म्यूचुअल फंड का फंड साइज हमें ये बताता है कि लोगों द्वारा अभी तक उस म्यूचुअल फंड में कितना पैसा इन्वेस्ट किया जा चुका है। अगर बात करें इसके एक्सपेंस रेशियो की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.66% का। देखिए एक्सपेंस रेशियो की अगर बात करें तो ये एक एनुअली मेंटेनेंस चार्ज होता है जो किसी भी फंड मैनेजर द्वारा उस फंड को मैनेज करने के लिए लिया जाता है। ये जितना कम रहेगा उतना फ़ायदा आपको उस म्यूचुअल फंड में होगा। अब यहाँ पर अगर हम बात करें मिनिमम इन्वेस्टमेंट की, सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर एसआईपी की, तो आप मात्र हज़ार रुपये से इस म्यूचुअल फंड में अपनी एसआईपी को शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें लमसम अमाउंट की, तो लमसम अमाउंट आप पाँच हज़ार रुपये से इस म्यूचुअल फंड में शुरू कर सकते हैं। देखिए दोस्तों वैल्यू रिसर्च रेटिंग के हिसाब से ये म्यूचुअल फंड हमें फोर स्टार रेटिंग वाला यहाँ पर देखने को मिलता है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इस म्यूचुअल फंड के एसेट एलोकेशन की, तो जो आपका पैसा इक्विटी में इन्वेस्ट किया जाएगा वो इन्वेस्ट किया जाएगा 72.3% का। वहीं अगर हम बात करें डेब्ट की, तो यहाँ पर आपका पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा एट परसेंट। बाकी का पैसा अदर इंस्ट्रूमेंट्स में यहाँ पर आपका इन्वेस्ट किया जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें रिस्कोमीटर के हिसाब से तो वेरी हाई रिस्क कैटेगरी में हमें ये फंड देखने को मिलता है। देखिए दोस्तों रिस्क तो आपको देखने को मिलेगा ही, क्योंकि जो आपका पैसा है वो इक्विटी में इन्वेस्ट किया जा रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें टॉप होल्डिंग्स के बारे में इस म्यूचुअल फंड की, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है H D F C bank, Bajaj finance, Bajaj housing, Kotak Mahindra, L I C, Axis bank, power finance corporation, Indian railway finance corporation. बाकी दोस्तों अब यहाँ पर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के पास्ट के रिटर्न्स के बारे में। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर रिटर्न्स की, तो सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे पास्ट के थ्री ईयर रिटर्न्स की, जो कि हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 14.76% के। बात करें अगर फाइव ईयर रिटर्न्स की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 15.70% के। बात करें अगर इस म्यूचुअल फंड के एक ऑल ओवर रिटर्न्स की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 14.86% के। काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर इस म्यूचुअल फंड के एक ऑल ओवर रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। दोस्तों ये था इस म्यूचुअल फंड का एक ओवरव्यू। अब यहाँ पर बात करते हैं SWP Plan के बारे में, सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान, जिसमें कि आप अपने एक इन्वेस्टमेंट को करके मंथली वहाँ से एक रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं। देखिए जो हमारे चैनल पर कमेंट आया है वो सर जो यहाँ पर अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे वो यहाँ पर करना चाहते हैं 3 लाख रुपए का। देखिए दोस्तों अगर आप यहाँ से मंथली अपना पैसा यहाँ पर निकालना चाहते हैं, मंथली एक इनकम जनरेट करना चाहते हैं, तो देखिए जो हमें यहाँ पर एक ऑल ओवर रिटर्न्स मिले हैं 14%, देखिए हम यहाँ पर उससे जो है कम ही रिटर्न्स यहाँ पर रिडीम करेंगे। हम यहाँ पर जो रिटर्न्स लेकर चलेंगे, जो हम एनुअली यहाँ पर रिटर्न्स लेंगे, वो हम यहाँ पर 10% से ज़्यादा के नहीं लेंगे। देखिए अगर हम यहाँ से 10% के ज़्यादा रिटर्न लेंगे तो देखिए जो हमें यहाँ पर ऑल ओवर रिटर्न्स 14% के देखने को मिल रहे हैं, हो सकता है कि फ्यूचर में आपको ये रिटर्न्स घटते या बढ़ते हुए दिखें। अगर यहाँ पर अगर आप 10% से ज़्यादा के यहाँ पर रिटर्न्स लेकर चलेंगे, रिडीम जो अमाउंट कर रहे हैं उसकी, मान लीजिए अगर आप यहाँ पर 12% के रिटर्न लेकर चल रहे हैं और यहाँ पर फ्यूचर में रिटर्न्स आपको घटते हुए मिलते हैं, तो आपका यहाँ पर जो मूलधन है वो यहाँ पर आपको कम होता हुआ नजर आएगा। इसीलिए आप कोशिश करें कि 10% से ज़्यादा अपना पैसे को यहाँ पर रिडीम ना करें। अगर हम बात करें यहाँ पर 3 लाख रुपए की, तो जो इसका 10% होगा वो यहाँ पर जो हमारी अमाउंट बनकर आएगी वो यहाँ पर बनकर आएगी 30,000 रुपये की। तो जो आप मंथली यहाँ से अपनी एक इनकम जनरेट कर सकते हैं वो यहाँ पर कर सकते हैं 2500 रुपये की, 2500 रुपये की आप यहाँ पर एक मंथली इनकम अपनी जनरेट कर सकते हैं अगर आप 10% से ज़्यादा का यहाँ पर जो आप रिडीम कर रहे हैं पैसा वो यहाँ पर अगर आप लेकर नहीं चलते हैं। अगर हम बात करें देखिए कितने सालों के लिए आप अपने पैसे को यहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं, अगर हम यहाँ पर ड्यूरेशन की बात करें, अगर हम यहाँ पर ड्यूरेशन देखिए लेकर चलें 15 ईयर्स की। अगर हम, अगर आप अपने पैसे को पंद्रह सालों के लिए यहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं और रिटर्न्स हम इसमें लेकर चलेंगे बारह परसेंट की। देखिए, मैं अपनी वीडियोस में रिटर्न्स थोड़े कम ही लेकर चलता हूँ, क्योंकि म्यूचुअल फंड्स में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती। पास्ट के रिटर्न्स हमें कभी भी फ्यूचर के रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं देते, इसीलिए मैं अपनी वीडियोस में रिटर्न्स थोड़े कम ही लेकर चलता हूँ। अगर आप अपने इस पैसे को पंद्रह सालों के लिए बारह परसेंट के रिटर्न पर इन्वेस्ट करेंगे तो यहाँ पर जो आपको एक फाइनल वैल्यू देखने को मिलेगी वो यहाँ पर देखने को मिलेगी sixteen point four two lakh की, और जो आपका पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट होगा वो इन्वेस्ट होगा थ्री पॉइंट ज़ीरो लाख का। तो देखिए, एक अच्छी खासी अमाउंट आपको फ्यूचर में देखने को भी मिल सकती है और आप एक मंथली अपनी इनकम भी यहाँ से जनरेट कर पाएंगे। दोस्तों, यही है SWP Plan. अगर आप अपने रिटर्न्स को यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा लेकर नहीं चलते हैं, दस परसेंट से कम ही लेकर या दस परसेंट लेकर चलते हैं, तो आप एक मंथली यहाँ से इनकम भी जनरेट कर पाएंगे। और जो आपने अमाउंट यहाँ पर तीन लाख रुपए का इन्वेस्ट किया है वो बढ़कर आपको साढ़े सोलह लाख रुपए के लगभग का यहाँ पर देखने को फ्यूचर में मिल सकता है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प हुई होगी, वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी। देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारा काम अच्छा लगे, तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों का भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, किसी तरह कोई पोर्टफोलियो एनालिसिस है जो कि आप हमारे चैनल पर चाहते हैं, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी दोस्तों, ये कोई रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, एजुकेशनल पर्पस वीडियो आपके लिए बनाई गई है। किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई एडवाइस ये वीडियो नहीं देता है। बाकी दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।